की सबसे बड़ी खबर बिजेपी नेता ब्रेज भूशन सिंग का टिकेट कटने की खबरों ने राजनितिक मंच को हिला कर रख दिया है दरसल महीला पहलवानों से योन शोशन के आरोपों में घिरे बिजेपी नेता को कैशर गन से लोग से बचुनाव टिकेट कटने का निर्ने लिया गया है इस निर्ने के बाद उनके बेटे करन भूशन सिंग को मैदान में उतारा जाना तैह हुआ है जल्दी करन के नाम का एलान किया जाएगा यह निर्ने बिजेपी के बीच के रास्ते को साफ करने के लिए लिया गया है भाजपा को आशंका थी कि ब्रज भूशन का टिकेट कटने से ठाकुर बिरादरी नाराज हो शकती है ब्रज भूशन सिंग का 6 सीटों पर प्रभाव है जिससे उनके बड़े बेटे प्रतीक भूशन सिंग परी प्रभावित है उन्होंने शोशल मीडिया पर यह जानकरी साजा की कि करन भूशन सिंग को केसर गंज से बिजेपी ने अपने प्रतियाशी बनाया है ऐसी खबर है कि करन भूशन कल यानि की 3 मई को अपना नामांकन दाखिल कर सकते हैं ब्रज भूशन के बड़े बेटे प्रतीक ने वाटसब पर लिखा करन भूशन सिंग आपके आशिरवाद का आकांशी के सरगंज करन भूशन का गुरुवार को एक वीडियो भी सामने आया जिसमें वेपिता के पैर शुकर आशिरवाद लेते वे भी नजर आ रहे हैं